बच्चे हो या बड़े, सभी को माइक्रोनी बहुत ही पसंद होता है। तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ microni recipe. दोस्तों, इस तरह से आप भी माइक्रोनी बनाइएगा, उम्मीद है आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों, मैं आपके साथ में ही microni recipe शेयर करती हूँ, जिसे आप भी एकदम क्रीमी, एकदम परफेक्ट ही माइक्रोनी बना के आप इसके मज़े उठा सके। आपके घर में जो भी बच्चे हो, बड़े हो, सभी खा के खुश हो। तो चलिए दोस्तों, इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो माइक्रोनी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें माइक्रोनी को बॉयल करना है। तो उसके लिए इधर हमने एक भगोने में पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था। देखिए पानी अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच ऑयल। अब इसी साथ में एक छोटा चम्मच इसमें हम नमक डाल देंगे। अब हम डाल देंगे इसमें दो कप माइक्रोनी। तो ये हमने डाल दिया, इसे चला लेना है। इसे हमें लगभग सात से आठ मिनट के लिए इसे हमें बॉयल कर लेना है। इतनी देर में जो माइक्रोनी है ना अच्छे से एकदम पक जाएगी। हमें ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो ये आपस में एकदम चिपक जाएँगे, बिल्कुल भी एकदम परफेक्ट नहीं बनेंगे। तो इस तरह से इसे बीच बीच में आप इसे चलाते रहें, नहीं तो ये तली में चिपक जाएँगे। तो बस बीच बीच में इसे स्टर करते हुए इस तरह से इसे पका लें। ये देखिए जो हमारा जो माइक्रोनी है अच्छे से पक के तैयार हो गया है। अभी तो बहुत गर्म है, इसलिए या फिर नया स्पून से इसे कट करके देख लीजिए। ये देखिए हल्का से इसे इसे कट करेंगे तो इसे थोड़ा सा ये इसे कड़ा लगेगा, यानी कि इतना ही हमें इसे कुक करना है, ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है। तो इसे एक स्ट्रेनर में छान लें, उसके ऊपर से थोड़ा सा ठंडा पानी डाल दें, जिससे कि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो इधर कढ़ाई में डाल देंगे हम ऑयल। तो दो तीन चम्मच हम यहाँ पे ऑयल डाल देंगे। इसमें हमने यहाँ पे इसे ये चार पाँच लहसुन की कली को बारीक कट करके डाला है। थोड़ा सा लहसुन को इसे पका लेंगे, जिससे कि इसका जो कच्चा है ना पन वो निकल जाए। इसके बाद में इसमें डाल देंगे हम हरी मिर्च। तो एक दो हरी मिर्च को इस तरह से बारीक कट करके डाल दें। इसी के साथ में डाल देंगे हम एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हमें यहाँ पे इसका कच्चापन निकलने तक पकाना है। तो ये देखिए प्याज जो है हल्का एकदम लाइट ब्राउन हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे सब्जियाँ। तो यहाँ पे एक गाजर को हमने इस तरह से बारीक कट करके डाला है। अब इसी के साथ में ना यहाँ पे हम टमाटर डाल देंगे, जिससे कि जो गाजर और टमाटर अच्छे से पक जाएँगे। यहाँ पे टमाटर को हमें अच्छे से एकदम सॉफ्ट करना है, तो इसलिए यहाँ पे डाल के हमने गाजर पहले डाल दिया, जिससे कि अच्छे से पक जाए। अब यहाँ पे एक छोटा चम्मच हम नमक डाल देंगे, जिससे कि टमाटर जो है ना अच्छे से एकदम परफेक्ट पक के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे इसे नमक डालने के बाद में इसे मिला लें और इसे ढक के पका लें। बीच बीच में एक दो बार इसे चला लें। तो ये देखिए टमाटर जो हमारे अच्छे सॉफ्ट हो गए। इसे थोड़ा सा इस तरह से इसे मैश करते हुए चला लेंगे। ये टमाटर अच्छे परफेक्ट एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। तो यहाँ पे ना बाकी की और सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो अब यहाँ पे डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च। तो यहाँ पे मैं आधा शिमला मिर्च को इस तरह से बारीक कट करके डाल रही हूँ। यहाँ पे थोड़े से बॉयल्ड स्वीट कॉर्न डाल रही हूँ। स्वीट कॉर्न को बॉयल कर लिया था हमने। अब इसे भी डाल के इसको मिलाते हुए सभी को हमें एक साथ में पका लेना है। अब इसी के साथ में यहाँ पे एक छोटा चम्मच यहाँ पे हमने डाल दिया है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि इसमें अच्छा कलर आए।
तो अब इस स्टेज में यहाँ पे डाल देंगे हम पाँच चम्मच ये टोमेटो केचप। इससे माइक्रोनी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसी के साथ में ये दो चम्मच हम डालेंगे मेयोनीज़। इससे ना एकदम क्रीमी हमारा ये जो माइक्रोनी है बनके तैयार होगा, जो कि बच्चों को तो खूब पसंद आता है। तो इसे डाल के इसे अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसके साथ में इसमें डाल देंगे हम ये बॉयल किया हुआ माइक्रोनी। तो यहाँ पे मैक्रोनी को डाल के इसे हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसे स्ट्रेनर में रखने से उसका स्पेस ले लिया, लेकिन देखिए ये बिल्कुल अलग अलग है, ये आपस में चिपके नहीं है। तो इसे डाल के थोड़ा हम इसे मिला लेते हैं। तो अब हम डाल देंगे यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक का उपयोग हमने पहले भी किया था टमाटर के टाइम पे। तो यहाँ पे ऐसे स्वाद के अनुसार या फिर एक छोटा चम्मच से भी थोड़ा कम ही नमक को डाल के अच्छे से मिला लेंगे। तो बस ये जो माइक्रोनी हमारा बन के देखिए कितना परफेक्ट ये तैयार हो रहा है। और ना इसमें और भी इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए यहाँ पे डाल देंगे हम आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स और इसी के साथ आधा छोटा चम्मच ऑरिगेनो डाल देंगे। यदि आपके पास में ऑरिगेनो नहीं हो तो यहाँ पे थोड़ा सा आप वन फोर टी स्पून के करीब काली मिर्च पाउडर डाल दें। इन्हें डाल के मिक्स कर लेंगे और ये हमारा माइक्रोनी जो है बनके तैयार हो गया। तो बस अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और ये लीजिए दोस्तों, हमारे एकदम देखिए परफेक्ट एकदम क्रीमी ये माइक्रोनी बन के तैयार हो गया है, सर्व करने के लिए तैयार है। तो आप भी दोस्तों एक बार इसे ज़रूर से इस तरह से बनाइएगा। उम्मीद है आपको हमारी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी के साथ में बगल में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाली इसी नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपसे मिस ना हो।